नमस्कार दोस्तों, मैं Kissabaaz Walla लेकर आया हूँ प्रसिद्ध लेखकों की प्रसिद्ध कहानियां। दोस्तों, अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। तो आइए इसी कड़ी में शुरू करते हैं हम आज की कहानी। कहानी का शीर्षक है गोल्डन बेल्ट। सलामीस शहर की ओर जाते हुए दो आदमियों का साथ हो गया। दोपहर तक वे एक नदी तक आ गए जिस पर कोई पुल नहीं था। अब उनके पास दो विकल्प थे, तैर कर नदी पार कर लें या कोई दूसरी सड़क तलाश करें। तैर कर ही पार चलते हैं, वे एक दूसरे से बोले। नदी का पाट कोई बहुत ही चौड़ा तो नहीं है। उनमें से एक आदमी जो अच्छा तैराक था, बीच धारा में खुद पर नियंत्रण खो बैठा और तेज बहाव की ओर खींचने लगा। दूसरा आदमी जिसे तैरने का अभ्यास नहीं था, आराम से तैरता हुआ दूसरे किनारे पर पहुंच गया। वहां पहुंचकर उसने अपने साथी को बचाव के लिए हाथ पैर मारते हुए देखा तो फिर नदी में कूद पड़ा और उसे भी सुरक्षित किनारे तक ले गया। तुम तो कहते थे कि तुम्हें तैरने का अभ्यास नहीं है, फिर तुम इतनी आसानी से नदी कैसे पार कर गए? पहले व्यक्ति ने पूछा। दोस्त, दूसरा आदमी बोला, मेरी कमर पर बंधी यह बेल्ट देखते हो? यह सोने के सिक्कों से भरी हुई है, जिसे मैंने साल भर मेहनत कर अपनी पत्नी और बच्चों के लिए कमाया है। इसी कारण मैं आसानी से नदी पार कर गया। तैरते समय मैं अपने पत्नी और बच्चों को अपने कंधे पर महसूस कर रहा था। धन्यवाद।